नमस्कार, स्वागत है सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज का ये वीडियो सभी anganbadi बहनों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसे कि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि जो भी anganbadi केंद्र हैं उस anganbadi केंद्र में furniture और equipment यानी कि लकड़ी से बनी जो वस्तुएँ हैं और equipment यानी जो बिजली से जुड़ी जो उपकरण है यानी बिजली पंखा इत्यादि जो उपकरण है वो अब anganbadi केंद्रों पर लगाए जाएंगे। तो जी हाँ, सभी anganbadi बहनों के लिए एक अच्छी खबर है। तो anganbadi बहनों को काफ़ी समय से इसका इंतज़ार था कि anganbadi केंद्रों पर इसकी व्यवस्थाएं की जाए। जैसे कि anganbadi केंद्रों पर जो बच्चे पढ़ने आते हैं, ठंडी के दिनों में वो दरी वगैरह पर बैठते हैं जिससे उनको सर्द लग सकती है और गर्मी के दिनों में भी पंखे और बिजली की ज़रूरत होती है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए anganbadi केंद्रों पर और furniture और उपकरण जो है उसकी व्यवस्थाएं की जाएंगी। तो आप सभी anganbadi बहनों के लिए ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल है। वीडियो को आप लोग कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारा ये वीडियो आप सभी को पसंद आए तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा ताकि इस वीडियो को और भी लोगों तक पहुंचाया जा सके। और जो भी नए व्यूअर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं वो हमारे चैनल Dk technical Gya को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको भी आने वाले टाइम में जो anganbadi से जुड़ी नई नई नोटिफिकेशन है उसके बारे में जानकारी मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि icds विभाग की तरफ से इस लेटर को जारी किया गया है और जिसका डेट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा बाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को ये लेटर जारी किया गया था और इसकी संचिका संख्या है पाँच हज़ार सात सौ चौहत्तर। इस लेटर को जारी करने वाले हैं प्रभारी पदाधिकारी प्रोक्योरमेंट icds और इस लेटर को सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी यानी सभी डीपीओ को ये लेटर जारी किया गया है। यानी पूरे बिहार के जितने भी डीपीओ हैं उनको ये लेटर जारी किया गया है और सभी anganbadi केंद्रों के लिए ये नियम लागू होंगे। और जैसे कि यहाँ पे आप लोग नीचे विषय में देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं विषय में क्या दिया गया है। icds निदेशालय अंतर्गत राज्य के anganbadi केंद्रों में furniture and equipment, equipment का मतलब हुआ जो भी उपकरण है बिजली से जुड़ी जो भी सामग्री है वो anganbadi केंद्रों पर उपलब्ध कराए जाने के संबंध में। महाशय, उपर्युक्त विषय के संबंध में निर्देशानुसार कहना है कि icds निदेशालय अंतर्गत राज्य के anganbadi केंद्रों में furniture एवं equipment उपलब्ध कराया जाना है, जिस हेतु उक्त केंद्रों पर आवश्यक सामग्री उपलब्ध कराने के लिए सामग्रियों की सूची तैयार किया जाना है। तो देखिए, इसके लिए जो anganbadi केंद्रों की सूची है वो तैयार किया जाएगा कि किस केंद्र पर किस चीज़ की ज़रूरत है और उसके हिसाब से जो anganbadi केंद्र है उसको ये सारी वस्तुएं उपलब्ध कराई जाएगी। यानी furniture और जो उपकरण है उसको anganbadi केंद्रों में लगाए जाएंगे, जिससे कि anganbadi केंद्रों का थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट हो सके।
अतः उक्त के आलोक में अनुरोध है कि सामान्य आंगनबाड़ी केंद्रों एवं मिनी आंगनबाड़ी केंद्रों पर सामग्री की आवश्यकता से संबंधित प्रतिवेदन दिनांक 25/11/2021 तक अनिवार्य रूप से उपलब्ध कराया जाए ताकि निदेशालय स्तर से अग्रेतर कार्रवाई की जा सके। देख सकते हैं यहाँ पे 25/11/2021 तक इसका जो प्रतिवेदन है कि किस आंगनबाड़ी केंद्रों पर क्या-क्या ज़रूरत की चीज़ें लगने वाली है, इस हिसाब से सभी आंगनबाड़ी केंद्र पर ये इसका जो प्रतिवेदन है वो निदेशालय को उपलब्ध करा दिया जाएगा ताकि जो आगे की कार्रवाई है वो किया जा सके। तो ये आंगनबाड़ी बहनों के लिए काफ़ी अच्छी खबर है। जैसे कि अब जो आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चे हैं वो टेबल, कुर्सी और जो बिजली पंखा इत्यादि जो आंगनबाड़ी केंद्रों की ज़रूरत है उसके हिसाब से उनको ये सारी व्यवस्थाएं की जाएंगी। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को अन्य आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उनको भी इस नई जानकारी के बारे में मालूम चल सके। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।